नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel important MCQ by Sandeep में। दोस्तों आज हम आपके सामने उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती जो कि 2020 में कंप्लीट होने वाली है, यहाँ पर हम बात करेंगे कि आखिरकार कितने गुणांक पर आपका चयन निश्चित हो जाएगा। यहाँ पर क्या है safe zone general, OBC, SC, ST, handicapped और शिक्षा मित्रों के लिए। देखें 100% सटीक विश्लेषण यहाँ पर हम आपको 100% सटीकता से बताएंगे कि कितने गुणांक पर आपका चयन निश्चित है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती के मामले में हाईकोर्ट ने 6 तारीख को आदेश दे दिया था कि 3 माह के अंदर भर्ती पूरी कर दी जाए। सीधा सीधा कोर्ट का आदेश था और यहाँ पर योगी आदित्यनाथ ने यहाँ पर एक नोटिफिकेशन दिया है सभी को कि एक हफ्ते के अंदर उनहत्तर हजार शिक्षक को नियुक्ति मिल जाएगी। लेकिन ऐसा मुझे तो असंभव लग रहा है कि एक हफ्ते के अंदर उनहत्तर हजार शिक्षकों को नियुक्ति मिल जाएगी। लेकिन हाँ, ये ज़रूर कहा जा सकता है कि ये आपको नियुक्ति सितंबर के पहले पहले मिल जानी चाहिए। दोस्तों अगर आपके मन में ये सवाल उठ रहे हैं कि आखिर क्या है safe zone general, OBC, SC, ST, शिक्षा मित्र और हैंडीकैप्ड के लिए, और कितने गुणांक पर होगा चयन और कितने अभ्यर्थी पास होने के बाद भी भर्ती से बाहर हो जाएंगे, अगर ये तीन प्रश्न आपके मन में उठ रहे हैं तो निश्चित तौर पर इस वीडियो में आपको इन तीनों प्रश्नों के जवाब और भी ढेर सारे प्रश्नों के जवाब मिल जाएंगे। तो चलिए बात करते हैं, शुरू करते हैं आज का हम एनालिसिस। तो देखो, सबसे पहले हम ये समझ सकते हैं कि जो आपकी पहले भर्ती हुई थी अड़सठ हजार पाँच सौ जो भर्ती हुई थी, वहां पर एक लाख पच्चीस हजार सात सौ छियालीस अभ्यर्थी पंजीकृत हुए थे। और बात करें उसमें सम्मिलित कितने हुए थे, एक लाख सात हजार आठ सौ तिहत्तर, जैसा कि आप यहां पर देख रहे हैं। और पास कितने हुए थे, इकतालीस हजार पाँच सौ छप्पन। और उसके बाद पुनर्मूल्यांकन में पास हुए थे चार हजार छह सौ अट्ठासी और एक दो बार में और ज़्यादा पास हुए थे। तो यहाँ पर हम टोटल लगभग बाद के पास हुए मान लेते हैं छह हजार। तो कुल उत्तीर्ण अभ्यर्थी कितने हो गए, सैंतालीस हजार पाँच सौ छप्पन। ये बात हो रही है अड़सठ हजार पाँच सौ भर्ती की। अब अगर हम इसका प्रतिशत निकाल लें कि अड़सठ हजार पाँच सौ शिक्षक भर्ती में कितने उत्तीर्ण हुए अभ्यर्थी, उनका प्रतिशत क्या है, सैंतालीस हजार पाँच सौ छप्पन गुणे सौ बटे एक लाख सात हजार आठ सौ तिहत्तर। तो यहाँ पर आपके सामने जो प्रतिशत निकल के आता है चौवालीस फीसदी, यानी जो अड़सठ हजार पाँच सौ में जितने भी अभ्यर्थी बैठे थे उनमें चौवालीस फीसदी बच्चों ने नौकरी पा ली। तो दोस्तों यहाँ पर हम बात करें उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती की, तो उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में आप देख सकते हैं पंजीकृत कितने हैं, चार लाख तीस हजार चार सौ उन्यासी। और यहाँ पर कितने अभ्यर्थियों ने परीक्षा दी, वो थे चार लाख दस हजार।
अब हम अगर बात करें कि कितने बच्चे उत्तीर्ण हो सकते हैं, उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में कितने बच्चे, कितने अभ्यर्थी उत्तीर्ण हो सकते हैं। देखिए पिछली भर्ती में क्या हुआ था, पिछली भर्ती में चौवालीस फीसदी बच्चे पास हो गए थे जब प्रश्न पत्र वन लाइनर क्वेश्चन का आता था, वहां पर विकल्प नहीं थे। लेकिन इस बार क्या हुआ, उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में बहुविकल्पी प्रश्नों का प्रश्न पत्र आया था जो कि टेट की तरह था, और टेट का रिजल्ट आपको मालूम है अमूमन सत्रह से पच्चीस परसेंट जाता है, ठीक है। केवल इस बार थोड़ा ज़्यादा चला गया था, वरना हमेशा सत्रह से पच्चीस के बीच में ही आता है। तो यहाँ पर अगर हम मैक्सिमम भी ले लें कि पच्चीस फीसदी इसका रिजल्ट आएगा, मैक्सिमम हम यहाँ पर ले रहे हैं पच्चीस फीसदी से ज़्यादा स्टूडेंट आप देखेंगे कट ऑफ को पार नहीं कर पाएंगे। निश्चित तौर पर हम इसका औसत ले रहे हैं कि पच्चीस परसेंट बच्चे पास हो जाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि संभावित उत्तीर्ण अभ्यर्थी कितने हो सकते हैं। चार लाख दस हजार का अगर हम पच्चीस परसेंट निकालें तो निकलेगा एक लाख दो हजार पाँच सौ। दोस्तों यहाँ पर संभावित उत्तीर्ण अभ्यर्थियों की संख्या है एक लाख दो हजार पाँच सौ। तो यहां पर हम उन अभ्यर्थियों को घटा देंगे जो इस भर्ती में भाग नहीं लेने वाले, यानी जो कुछ बच्चे अड़सठ हजार पाँच सौ भर्ती में चयनित हैं, उन्होंने भी इसमें फॉर्म डाल रखा है, चूंकि वो मेधावी छात्र हैं तो वो इस भर्ती में भी सेलेक्ट हो गए। और कुछ ऐसे छात्र हैं, कुछ ऐसे अभ्यर्थी हैं जिनका अन्य विभागों में चयन हो गया है, इसलिए वो अभ्यर्थी भी आपकी शिक्षक भर्ती में भाग नहीं लेंगे। हो सकता है जो कम ग्रेड पे वाली भर्ती में सेलेक्ट हुए हों वो इसमें भाग ले लें, लेकिन जो हाई लेवल की नौकरियों में सेलेक्ट हो गए हैं वो इस भर्ती में भाग नहीं लेंगे। तो ऐसे अभ्यर्थियों की संख्या हम कुल मिलाकर बीस हजार मानते हैं। बीस हजार इतनी हम इसलिए मानते हैं क्योंकि अड़सठ हजार पाँच सौ वाले काफी बच्चे इस भर्ती में सेलेक्ट हुए हैं। अड़सठ हजार पाँच सौ भर्ती में क्या था कि वहां पर अभ्यर्थियों को उनका मनपसंद जिला नहीं मिला था, इसलिए उन्होंने उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में फॉर्म डाल दिया और लगभग कट ऑफ के काफी ऊपर भी हैं। और अड़सठ पाँच सौ में एक बात और चल रही थी कि इसमें खूब धांधली हुई है, इसीलिए इसमें सीबीआई जांच लगेगी, हो सकता है नियुक्ति रद्द भी कर दी जाए, इसलिए बहुत ज़्यादा लोगों ने उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में फॉर्म डाला था और कट ऑफ को पार भी कर गए। तो यहाँ पर हम ये देख लेते हैं कि बीस हजार ऐसे अभ्यर्थियों की संख्या है और पास हो रहे हैं एक लाख दो हजार पाँच सौ, तो यहाँ पर बीस हजार इसमें घटा देंगे तो शेष अभ्यर्थी बच रहे हैं बयासी हजार पाँच सौ। अब देखते हैं और कितने ज़्यादा कट सकते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं कि कम से कम एक हज़ार अन्य राज्यों के बच्चों ने भी इसमें फॉर्म डालकर इसको कट ऑफ को क्वालिफाई भी कर लिया है। तो शेष अभ्यर्थी बचे थे बयासी हज़ार पाँच सौ, यहाँ पर एक हज़ार हमें और घटाना पड़ेगा क्योंकि अड़सठ हज़ार पाँच सौ भर्ती में ऐसे कई बच्चे थे जो दूसरे राज्यों से थे और उनको काउंसलिंग में बाहर कर दिया गया था क्योंकि उनके पास यूपी का निवास प्रमाण पत्र नहीं था। अगर दोस्तों आपके पास भी यूपी का निवास प्रमाण पत्र नहीं है तो तुरंत बनवा लीजिए, क्योंकि काउंसलिंग के दौरान अगर यूपी का निवास प्रमाण पत्र नहीं होगा तो आप काउंसलिंग से बाहर हो जाएंगे।
तो दोस्तों यहाँ पर हम 1000 ऐसे अभ्यर्थियों को घटा देते हैं जो अन्य राज्यों के हैं, और 2500 अभ्यर्थियों को हम ऐसे अभ्यर्थियों को घटाएंगे जो बीटीसी और बीएड के फोर्थ सेमेस्टर में बैक लग गई है, लेकिन यहाँ पर वो कट ऑफ को क्वालिफाई कर गए हैं। ऐसे लगभग 2500 अभ्यर्थी हम लेते हैं, ज़्यादा नहीं लेते, सिर्फ 2500 लेते हैं। तो यहाँ पर आप 2500 और ये आपका 1000, ये दोनों मिलाकर हो गए 3500। तो यहाँ पर अगर हम 82,500 में 3500 घटा देंगे तो यहाँ पर, पर रियल क्वालिफाइड कैंडिडेट मिलेंगे 79,000 और हमारे पास कुल पद कितने हैं 69,000। तो आप देख रहे हैं कितना पास का मैटर हो गया है कि पद हैं आपके पास 69,000 और रियल क्वालिफाइड कैंडिडेट है केवल और केवल 79,000। अब बात कर लेते हैं उत्तीर्ण शिक्षा मित्रों की। 68,500 जो शिक्षक भर्ती हुई थी उसमें लगभग 7,000 शिक्षा मित्र उत्तीर्ण हुए थे। अगर हम इस परीक्षा को 69,000 शिक्षक भर्ती परीक्षा को अगर हम थोड़ा हार्ड भी मान लें तो लगभग लगभग 5,000 शिक्षा मित्र उत्तीर्ण होंगे जो कट ऑफ को क्वालिफाई कर जाएंगे। हो सकता है ये आंकड़ा कुछ कम हो सकता है या कुछ ज़्यादा हो सकता है, लेकिन हम औसत यहाँ पर सारी बातें औसत के रूप में ले रहे हैं। तो 69,000 में लगभग 5,000 शिक्षा मित्र उत्तीर्ण होंगे। और ये आपको मालूम है कि जो भी शिक्षा मित्र कट ऑफ को क्वालिफाई करेगा वो निश्चित तौर पर सिलेक्शन पाएगा। तो मान के चलते हैं अगर 5000 शिक्षा मित्र उत्तीर्ण हुए तो सारे के सारे लग जाएंगे, कोई भी बचेगा नहीं। तो यहाँ पर हमारे पास कितने पद बचेंगे बीटीसी और बीएड के लिए आप देख सकते हैं। अगर सात पांच हजार उनहत्तर हजार में शिक्षा मित्र सेलेक्ट हो गए तो शेष बचे पद कितने 64,000 और आपके अभ्यर्थी कितने बचे 74,000। ठीक है, क्योंकि अभ्यर्थी में शिक्षा मित्र घट जाएंगे तो बचे 74,000 और पद तो वो निश्चित तौर पर पद वो 5,000 ले जाएंगे, इसीलिए आपके पास केवल और केवल 64,000 पद बच रहे हैं। अब बात कर लेते हैं कि किस वर्ग के लिए कितना एकेडमिक और कितना शिक्षक भर्ती परीक्षा में अंक होना जरूरी है चयन के लिए। ये एक अनुमानित आंकड़ा है, इस पर आंख बंद करके विश्वास मत कीजिएगा। दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं अगर आप सामान्य कैटेगरी से हैं और आपका एकेडमिक 26 से 30 है। अब आप ये सोच सकते हैं कि एकेडमिक कैसे निकालेंगे, वो मैंने लास्ट में बताया हुआ कि एकेडमिक कैसे निकालेंगे, शिक्षक भर्ती परीक्षा के अंकों का प्रतिशत कैसे डिसाइड करेंगे और टोटल फाइनल गुणांक कैसे बनेगा, वो मैंने लास्ट में आपको बता रखा है। तो सामान्य में अगर आपका 26 से 30 एकेडमिक है और शिक्षक भर्ती परीक्षा में 105 प्लस अंक है तो निश्चित तौर पर आपका 100% सिलेक्शन हो जाएगा सामान्य कैटेगरी में। अगर अन्य पिछड़ा वर्ग से संबंधित अभ्यर्थी हैं आप और आपका एकेडमिक 25 से 29 है और आपके नंबर जो शिक्षक भर्ती परीक्षा में 100 प्लस हैं तो आपका चयन निश्चित है।
SC/ST की बात करें, अगर आपके 24 से 28 एकेडमिक है और शिक्षक भर्ती परीक्षा में पंचानवे प्लस नंबर हैं तो निश्चित तौर पर आपका सिलेक्शन तय है। ये एक मेरी तरफ से व्यक्तिगत आंकड़ा है। अब यहाँ पर बात करें विशेष परिस्थिति की, अगर आपके शिक्षक भर्ती परीक्षा में केवल और केवल आपने क्वालिफाई किया है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यदि सामान्य वर्ग का 31 प्लस एकेडमिक है तो चयन पक्का है। केवल आप शिक्षक भर्ती परीक्षा का कट ऑफ पार कर लीजिए और आपका चयन पक्का है, अगर आपका सामान्य वर्ग में 31 प्लस एकेडमिक है। यदि ओबीसी वर्ग में 30 प्लस एकेडमिक है तो चयन पक्का है। शिक्षक भर्ती परीक्षा में कितने भी नंबर हों कोई मैटर नहीं करता, लेकिन अगर ओबीसी वर्ग में 30 प्लस एकेडमिक है तो चयन पक्का है। हम यहां पर केवल उन लोगों की बात कर रहे हैं जो नब्बे सत्तानवे कट ऑफ को क्वालिफाई कर चुके हैं। जो क्वालिफाई नहीं किए उनका मैंने इस वीडियो में चर्चा ही नहीं की, याद रखिएगा। SC/ST की बात करें, अगर आपका 28 प्लस एकेडमिक है तो आपका चयन पक्का है, निश्चित तौर पर गारंटी से कह सकता हूं। और बात करें शिक्षा मित्रों और हैंडीकैप्ड अभ्यर्थियों की, ये जितने भी अभ्यर्थी हैं अगर इन्होंने कट ऑफ को पार कर लिया है तो इनकी चयन की गारंटी है। इनका कट ऑफ पार करना ही इनके चयन की गारंटी। तो ये आप समझ गए, चारों पॉइंट मैंने आपको बता दिया, सामान्य वर्ग, ओबीसी वर्ग, SC/ST और शिक्षा मित्र और हैंडीकैप, सबके बारे में बता दिया कि कितने कट ऑफ पर, कितने गुणांक पर इनका चयन निश्चित है। अब बात कर लें एकेडमिक अंक आप कैसे निकालेंगे। एकेडमिक अंक देखिए कैसे निकालते हैं। हाई स्कूल का 10% लीजिए। अगर मान लीजिए आपके हाई स्कूल में 60% हैं तो 60% का 10% निकालेंगे तो आएगा 6। अगर मान लीजिए इंटर में आपके 50% हैं तो 50% का 10% निकालेंगे आएगा 5। अगर आपकी स्नातक में 60% है और 60% का आपने 10% निकाला तो आया 6। बीटीसी बीएड में अगर आपका 80% है तो 80% का 10% निकालेंगे तो हो जाएगा 8। तो आप इसको जोड़ लीजिए, आपका टोटल एकेडमिक निकल आएगा 6 5 11, 6 17 और 8 25। ठीक है, ये आप समझ गए। इस तरह आपने देखा कि हमने एकेडमिक निकालने का तरीका सीख लिया। तो आप यहाँ ऊपर मिला सकते हैं कि आपका कितना एकेडमिक है। यहाँ पर मैंने आपको एकेडमिक निकालना बता दिया। अब बात करें शिक्षक भर्ती परीक्षा का गुणांक निकालने का क्या तरीका है। प्राप्त अंकों के प्रतिशत का 60% निकाल लीजिए, आपका शिक्षक भर्ती परीक्षा में जो मेरिट में गुणांक जुड़ेगा वो निकलकर सामने आ जाएगा। कैसे निकालेंगे? मान लीजिए किसी अभ्यर्थी के शिक्षक भर्ती परीक्षा में 100 अंक है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, 100 अंकों का प्रतिशत निकाल लेंगे। 100 बटे डेढ़ सौ गुणे सौ बराबर आ जाएगा छाछठ दशमलव छह छह प्रतिशत। यानी आपको शिक्षक भर्ती परीक्षा में यदि 100 अंक मिले हैं तो आपका प्रतिशत बनना है छाछठ दशमलव छाछठ प्रतिशत।
अब इस छाछठ दशमलव छाछठ प्रतिशत का आप साठ प्रतिशत निकाल लीजिए तो आपका जो गुणांक है शिक्षक भर्ती परीक्षा में वो निकल कर आ जाएगा। तो यहाँ पर अगर आपके 100 अंक हैं तो आपके गुणांक बनेंगे 40, और अगर आपके 25 एकेडमिक है तो 40 प्लस 25 जोड़ लीजिए, आपका टोटल हो जाएगा पैंसठ गुणांक। अब बात कर लें कि फाइनल गुणांक कैसे बनेगा। फाइनल गुणांक आप देख लीजिए, आपकी एकेडमिक प्लस शिक्षक भर्ती परीक्षा का गुणांक जोड़ा जाएगा और वही फाइनल गुणांक जो बनेगा वही आपका मेरिट में काउंट किया जाएगा। इसका उदाहरण देखते हैं, अगर आपकी मान लीजिए एकेडमिक कितनी है, 28 है, और शिक्षक भर्ती गुणांक कितना है 38, तो दोनों को जोड़ दीजिए तो आपका जो फाइनल गुणांक होगा जो शिक्षक भर्ती परीक्षा में मेरिट में जोड़ा जाएगा वो हो जाएगा 28 प्लस 38 बराबर छाछठ। तो इस तरह आपने देखा कि कैसे हमने एकेडमिक निकाला, कैसे हमने शिक्षक भर्ती परीक्षा का गुणांक निकाला और कैसे हमने फाइनल मेरिट निकाल ली। तो यहाँ पर ये तीनों चीज़ें भी क्लियर हो गई। अब बात कर लें यहाँ पर मेरा ओपिनियन क्या है। मेरा ओपिनियन क्या है कि कितने गुणांक पर आपका चयन पक्का हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं, अगर सामान्य वर्ग का फाइनल गुणांक उनहत्तर प्लस है तो निश्चित तौर पर 100% आपका सिलेक्शन होना तय है सामान्य वर्ग का। बात करें ओबीसी वर्ग की, अगर इनका फाइनल गुणांक अड़सठ प्लस है, अगर अड़सठ प्लस है तो इनका गुणांक, इनका चयन 100% पक्का है। अब बात करें एससी एसटी के फाइनल गुणांक अगर छाछठ प्लस है तो इनका चयन पक्का है। बात करें शिक्षा मित्र और हैंडीकैप्ड की, तो शिक्षा मित्र के केस में उनका कट ऑफ को पार करना ही उनके चयन की गारंटी है, क्योंकि क्या है, उनको लास्ट में 25% का भारांक मिल रहा है, जो कि उनके अनुभव वर्षों का एक तरीके से कह सकते हैं रिवार्ड है, और सरकार की अच्छी योजना भी है कि उनको 25% का भारांक दिया जा रहा है। ये भारांक तभी दिया जा रहा है जब वो कट ऑफ को क्वालिफाई कर लें। ये भी एक अच्छी बात है कि कट ऑफ को क्वालिफाई करने के बाद 25% भारांक दिया जा रहा है। इससे क्या होगा, जो अच्छे शिक्षा मित्र हैं, जो योग्य शिक्षा मित्र सरकार की नज़र में हैं, वो यहाँ पर चयन जरूर हो जाएंगे। तो अगर आपने शिक्षा मित्र ने, अगर किसी शिक्षा मित्र ने कट ऑफ को क्रॉस कर लिया तो निश्चित तौर पर उसका चयन पक्का है। और हैंडीकैप्ड भाइयों के लिए भी अगर उन्होंने कट ऑफ को पार कर लिया तो निश्चित तौर पर उनका चयन पक्का है। उम्मीद करता हूं ये विश्लेषण आपको पसंद आया होगा, और ये विश्लेषण अगर आपको पसंद आया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का निशान जरूर दबाएं। और दोस्तों, अगर इसी विश्लेषण को आप टेक्स्ट और पीडीएफ के रूप में देखना चाहते हैं तो आप लॉगिन कर सकते हैं deled tet dot in पर। और दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारा फेसबुक पेज फॉलो नहीं किया तो उसको भी फॉलो कर लीजिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपनी राय तथा सुझाव अपने अंकों और नाम सहित नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अपना नाम और उसी के साथ आपकी शिक्षक भर्ती परीक्षा में कितने अंक आ रहे हैं, कितना फाइनल गुणांक बनना है, नीचे हमें जरूर बताएं। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।